पहली खबर तो ये कि Rahul Gandhi के करीबी व कांग्रेस पार्टी के समर्थक साकेत गोखले द्वारा लगाई गई अयोध्या में राम मंदिर के भूमि पूजन पर रोक लगाने वाली याचिका को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद फटकार लगाते हुए खारिज कर दिया है। इस याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि याचिका केवल आशंकाओं पर आधारित है, इसमें तथ्य नहीं है। कांग्रेस पार्टी अपने अंतिम दौर में जनता को बरगलाने की चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन अब पार्टी का उभरना नामुमकिन है, क्योंकि देश की जनता कांग्रेस व गांधी परिवार के काले कारनामा को अच्छे से जानती है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पीवी Narasimha Rao, जिन्होंने राजीव गांधी की हत्या के बाद बेहद मुश्किल वक्त में देश और कांग्रेस का नेतृत्व संभाला था, वे नेहरू गांधी परिवार के बाहर के पहले शख्स थे जिसने बतौर प्रधानमंत्री पांच साल का कार्यकाल पूरा किया। अब बात दरअसल ये है कि sonia gandhi, जिसने राव के जीते जी व उनके देहांत के बाद भी बहुत अपमान व तिरस्कार किया था, अब उनके प्रति प्रेम उमड़ रहा है। सोनिया ने अब पहली बार पूर्व प्रधानमंत्री पीवी Narasimha Rao की सार्वजनिक तौर पर प्रशंसा की है। राव को जीते जी sonia gandhi के इशारे पर पहले कांग्रेस में अपमानित कर किनारे लगाया गया। मृत्यु हुई तो दिल्ली में उनका अंतिम संस्कार होने नहीं दिया गया, उनके शव को कांग्रेस कार्यालय में लाने तक नहीं दिया गया। दिल्ली में उनका मेमोरियल 2015 में तब बन पाया जब केंद्र में मोदी सरकार के नेतृत्व में बीजेपी की सरकार चल रही थी। दिसंबर 2004 में मौत के बाद राव का जब तिरस्कार हुआ तो मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। वित्त मंत्री बनाकर राजनीति में मनमोहन को लाने वाले भी राव ही थे, लेकिन मनमोहन सिंह ने उनकी अंतिम यात्रा में शामिल होना भी उचित नहीं समझा। इस घटना के 16 साल बाद जब कांग्रेस का सूर्य ढलता दिख रहा है, उसने राव को लेकर यू टर्न मारा है। sonia gandhi ने पहली बार सार्वजनिक तौर पर उनकी प्रशंसा की है। हैदराबाद में कल कांग्रेस की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में sonia gandhi का पत्र पढ़ा गया, जिसमें राव को प्रधानमंत्री के रूप में साहसिक फैसलों से देश को नई दिशा देने देने का श्रेय दिया गया। सोनिया ने पत्र में लिखा कि राज्य और राष्ट्रीय राजनीति में एक लंबे करियर के बाद अब वह गंभीर आर्थिक संकट के समय भारत के प्रधानमंत्री बने। उनके साहसिक नेतृत्व के माध्यम से हमारा देश कई चुनौतियों को सफलतापूर्वक पार करने में सक्षम हुआ है। 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे का केंद्रीय बजट और हमारे देश के आर्थिक परिवर्तन का मार्ग प्रशस्त किया। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने राव को देश का महान सपूत और भारत में आर्थिक सुधारों का जनक बताया है। उन्होंने कहा कि आर्थिक सुधार और उदारीकरण में वाकई उनके सबसे बड़े योगदान है। विभिन्न क्षेत्रों में उनके योगदानों को कम करके आंका नहीं जा सकता है।
भारत में खुली अर्थव्यवस्था का श्रेय राव को देते हुए मनमोहन ने कहा कि यह एक कठिन विकल्प और साहसी फैसला था और यह संभव इसलिए हो सका क्योंकि प्रधानमंत्री Narasimha Rao ने मुझे चीजों को शुरू करने की आजादी दी, क्योंकि वह उस समय भारत की अर्थव्यवस्था की समस्या को पूरी तरह से समझ रहे थे। यहाँ आपको बता दें कि राजीव गांधी की हत्या के बाद अचानक राव को जिम्मेदारी संभालनी पड़ी थी, लेकिन कांग्रेस में sonia gandhi के उदय के साथ ही उनका तिरस्कार होना शुरू हो गया था, जो उनकी मृत्यु के बाद तक चलता रहा। 23 दिसंबर 2004 को राव की मृत्यु हुई थी और 27 दिसंबर को स्तंभकार एमडी नलपत ने लिखा कि वास्तव में उन्नीस सौ अट्ठानवे में कांग्रेस की कमान नेहरू वंश के हाथों में दोबारा आने के बाद एआईसीसी के पूर्व अध्यक्ष और प्रधानमंत्री होने के बावजूद Narasimha Rao को कांग्रेस कार्य समिति से न केवल बाहर किया गया था, बल्कि उन्हें विशेष आमंत्रित सदस्य की सूची से भी बाहर निकाल दिया गया था। उस सूची में केवल वे थे जो आलाकमान की जय जयकार कर रहे थे। नलपत ने दावा किया था कि राव के अंतिम संस्कार के विषय पर चर्चा के लिए दोपहर तीन बजे एक विशेष केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक बुलाने के बावजूद नौ मोतीलाल नेहरू मार्ग पर उनके शव को लाकर एक मंच पर रखने के लिए कोई व्यवस्था नहीं की गई थी। वहां न तो फूल थे, न शोक सभा में आए लोगों के लिए बैठने के लिए कारपेट, यहां तक कि लॉन के सामियाने में कोई इंतजाम ही नहीं था। Narasimha Rao का शव जब नौ मोतीलाल मार्ग से कांग्रेस के मुख्यालय 24 अकबर रोड पहुंचा तो वहां पर पूर्व प्रधानमंत्री के पार्थिव शरीर को भवन में आने देने का आदेश ऊपर से नहीं मिला, इसलिए गेट बंद ही रहा। हैदराबाद पहुंचने पर पूर्व प्रधानमंत्री के पार्थिव शरीर को 20 मिनटों के लिए कांग्रेस मुख्यालय में रखा गया। फिर हुसैन सागर झील के किनारे उनका अंतिम संस्कार किया गया। धार्मिक कर्मकांड पूरा होने के बाद सभी वहां से चले गए। राज्य सरकार ने किसी भी प्रकार की सुरक्षा व्यवस्था का कोई इंतजाम नहीं किया था। सरकार के इंतजाम की हालत ऐसी थी कि पार्थिव शरीर को जलाने के लिए पर्याप्त मात्रा में लकड़ी भी उपलब्ध नहीं करवाई गई थी। इसका परिणाम यह हुआ कि शव अधजला ही रह गया था। जब रात में टीवी चैनलों ने कुत्तों को टुकड़े खींचते हुए दिखाया तो सारा सरकारी तंत्र बौखला उठा। फिर किसी तरह से लकड़ियों को लाकर काम निपटाया गया। यह सिलसिला राव के देहांत पर भी खत्म नहीं हुआ था। उनके निधन के बाद भी कांग्रेस पार्टी ने उनका तिरस्कार करना बंद नहीं किया था। वे पार्टी के निशाने पर हमेशा रहे। पिछले वर्ष राव के पोते एनवी सुभाष ने इसके लिए कांग्रेस पार्टी को आड़े हाथों भी लिया था। लगातार राव पर लगते आरोपों को देखते हुए उन्होंने गांधी परिवार से उस अन्याय के लिए माफी मांगने को कहा था जो उन्होंने Narasimha Rao के साथ किया। इतना सब कुछ हो जाने के बाद अब sonia gandhi बड़ी बेशर्मी के साथ घड़ियाली आंसू बहाकर जनता को बरगलाना चाहती है, तो ये अब मुमकिन नहीं है। ऐसे में यह सवाल उठना लाजमी है कि मौत के 16 साल बाद राव को लेकर कांग्रेस के स्टैंड में यह बदलाव क्यों? इसका सीधा सा कारण यह है कि असल में यह राव का जन्म शताब्दी वर्ष है, उनकी जयंती पर पिछले महीने कई अखबारों में पूरे पन्ने के विज्ञापन छपे थे। इसमें उन्हें तेलंगाना का बेटा भारत का गर्व बताया गया था। यह विज्ञापन तेलंगाना की सत्ताधारी पार्टी टीआरएस की तरफ से प्रकाशित किए गए थे। इसी विज्ञापन ने अचानक से राव को राजनीति में फिर से प्रासंगिक बनाते हुए कांग्रेस को अपने स्टैंड में बदलाव के लिए मजबूर किया। इस विज्ञापन के बाद कांग्रेस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से पोस्ट कर उन्हें दूरदर्शी नेता बताया गया था। Rahul Gandhi से लेकर मनमोहन सिंह ने सबने उनको याद किया, लेकिन सोनिया उस वक्त भी चुप रही। अचानक से राव को लेकर सोनिया का मुखर होना कभी मजबूत गढ़ रहे दक्षिण भारत में जमीन तलाशने की कांग्रेसी रणनीति का एक हिस्सा है। कांग्रेस कर्नाटक की सत्ता बीजेपी के हाथों गंवा चुकी है। तेलंगाना में टीआरएस ने उनकी जगह ले ली है। आंध्र प्रदेश से उसे उस जगन मोहन रेड्डी ने उखाड़ फेंका है जिसे कभी उसने पार्टी से बाहर किया था। तमिलनाडु में उनकी उम्मीदें डीएमके पर टिकी हुई है। बीते साल आम चुनाव में भी इन राज्यों का उसका प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा था। ऐसे में यह करनी पर पछतावे से ज्यादा राव की विरासत पर दावा कर कम से कम तेलंगाना में पैठ बनाने की कवायद दिखती है। शायद कांग्रेस के लिए अब इस मोर्चे पर देर हो चुकी है। राव के लिए भारत रत्न की मांग और जन्म शताब्दी के मौके पर साल भर के कार्यक्रम का ऐलान कर इस विरासत पर टीआरएस पहले ही दावा ठोक चुकी है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोस के लिए APNA INDIA चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।